दुनिया भर में ऐसी काफी महिलाएं हैं जिन्हें यौन शोषण का शिकार होना पड़ता है, चाहे फिर वो कामकाजी हो या फिर घरेलू महिला। बॉलीवुड इंडस्ट्री भी इससे अछूती नहीं रही है। बॉलीवुड की कई अभिनेत्रियों को यौन शोषण का दर्द सहना पड़ा। सोनम कपूर से लेकर स्वरा भास्कर तक यौन शोषण का शिकार हो चुकी है। आज हम अपने इस वीडियो के माध्यम से ऐसी ही एक्ट्रेस के बारे में बात करेंगे जिन्हें यौन शोषण का सामना करना पड़ा। नंबर एक पर नाम है उर्फी जावेद का। टीवी की सनसनी उर्फी जावेद ने खुलासा किया कि जब वह छोटी थी तो किसी ने उनकी फोटो अश्लील वेबसाइट पर डाल दी थी, जिसके बाद लोग उनके बारे में भद्दे भद्दे comment करते थे। पिता ने उन्हें फिजिकली और मेंटली टॉर्चर किया, उनके घर वाले उनसे नाराज थे। इस घटना के बाद उनकी फैमिली ने भी उनका साथ नहीं दिया। लोग उन्हें गालियां देते थे, लोग कई तरह के गंदे कामों के लिए इस्तेमाल करते थे। उर्फी ने बताया कि मुझे बोलने की आज़ादी नहीं थी, हमें सिखाया गया था कि लड़कियां बोलती नहीं। मैं तंग आकर घर से भी भाग गई थी। उर्फी ने उस वक्त को याद करते हुए कहा कि भगवान न करे कि जो मुझ पर बीती है ऐसा कुछ भी किसी लड़की के साथ हो। नंबर दो पर नाम है स्वरा भास्कर का। स्वरा भास्कर ने एक इंटरव्यू के दौरान खुलासा किया था कि वह भी यौन उत्पीड़न का शिकार हो चुकी है। उन्होंने बताया था कि राजकोट हवाई अड्डे पर फिल्म प्रेम रत्न धन के वक्त उनके साथ छेड़छाड़ हुई थी। इस घटना के वक्त उनका बचाव अनुपम खेर ने किया था। उस वक्त वह काफी डर गई थी। स्वरा ने इस बात का खुलासा भी किया कि एक निर्देशक द्वारा यौन शोषण किया गया था। स्वरा ने बताया कि निर्देशक ने उन्हें काफी परेशान किया था। नंबर तीन पर नाम है सोनम कपूर का। बॉलीवुड अभिनेता अनिल कपूर की बेटी और अभिनेत्री सोनम कपूर यौन शोषण का शिकार हो चुकी है। उनके साथ यह घटना एक थिएटर में घटी थी। उन्होंने खुलासा किया था कि जब वह तेरह साल की थी तब उनके साथ यौन शोषण हुआ था। उन्होंने बताया था कि यह घटना गेटी गैलेक्सी थिएटर में हुई थी। उन्होंने कहा कि जब वह थिएटर में थी तो किसी शख्स ने उनके पर्सनल एरिया पर हाथ लगाया था, जिसके चलते वह बुरी तरह से कांपने लगी थी और वहीं पर खड़े होकर रोने लगी थी। उस समय वह कुछ भी कहने में असमर्थ थी। नंबर चार पर नाम है कल्कि कोचलिन का। बॉलीवुड अभिनेत्री कल्कि कोचलिन को भी यौन उत्पीड़न का शिकार होना पड़ा। इस बात का जिक्र उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान किया था कि वह भी छेड़छाड़ का शिकार हो चुकी है। उन्होंने बताया था कि जब वह महज नौ साल की थी तो वह यौन उत्पीड़न का शिकार हुई थी, जिसे वह काफी डर गई थी। नंबर पांच पर नाम है अभिनेत्री रेखा का। बॉलीवुड की एवरग्रीन एक्ट्रेस रेखा की biography Rekha an untold story में राइटर यासिर उस्मान ने बताया था कि पंद्रह साल की उम्र में रेखा का शोषण हुआ था और यह और किसी ने नहीं बल्कि उनके को स्टार विश्वजीत ने किया था। एक फिल्म के शॉट के लिए विश्वजीत ने रेखा को जबरदस्ती पांच मिनट तक किस किया था।
नंबर छह पर नाम है अभिनेत्री तब्बू का। अभिनेत्री तब्बू की बड़ी बहन और एक्ट्रेस फराह नाज ने एक इंटरव्यू में अभिनेता जैकी श्रॉफ पर तब्बू को शोषण करने का आरोप लगाया था। फराह ने बताया कि यह उस समय हुआ जब तब्बू सिर्फ चौदह या पंद्रह साल की थीं और वो अपनी बहन फराह नाज के फिल्म की शूटिंग के लिए मॉरिशस गई थीं। इस फिल्म में फराह के को स्टार जैकी श्रॉफ थे। उन्होंने बताया कि फिल्म की शूटिंग के दौरान जैकी ने उनकी बहन को छेड़ा था और उनका शारीरिक शोषण करने की कोशिश की थी। खबरों के मुताबिक जैकी पर लगाए गए ये आरोप कभी साबित नहीं हो पाए थे। माना जाता है कि इसीलिए तब्बू और जैकी ने कभी साथ काम नहीं किया। नंबर सात पर नाम है कंगना रनौत का। अपने बेबाक अंदाज के लिए जानी जाने वाली अभिनेत्री कंगना रनौत ने इस बात का खुलासा किया था कि उन्हें फिजिकली शोषण किया जा चुका है। उन्होंने यह भी बताया कि ऐसा करने वाला फिल्म इंडस्ट्री से ही है। कंगना ने बताया कि वो शख्स मेरे पिता की उम्र का था, मैं उस समय सत्रह साल की थी। उसने मेरे सिर पर बहुत तेजी से मारा था कि मेरे सिर से खून निकलने लगा था। इसके बाद मैंने अपनी सैंडल निकालकर उसके सिर पर इतनी जोर से मारी कि उसके सिर से भी खून निकलने लगा। उन्होंने बताया कि उन्होंने उसके खिलाफ एफआईआर भी दर्ज करवाई थी। नंबर आठ पर नाम है अभिनेत्री चित्रांगदा सिंह का। अभिनेत्री चित्रांगदा सिंह ने भी इस बात का खुलासा किया था कि उन्होंने सेक्सुअल शोषण का सामना किया है। चित्रांगदा दिल्ली में पली बड़ी है और दिल्ली में महिलाओं की सुरक्षा पर बात करते हुए उन्होंने अपने कॉलेज के दिनों को याद करते हुए कहा था कि मैंने भी सेक्सुअल हैरसमेंट झेला है, जो मुझे लगता है कि दिल्ली यूनिवर्सिटी की हर लड़की इसका सामना करती है। नंबर नौ पर नाम है सोमी अली का। अभिनेता सलमान खान की गर्लफ्रेंड रही सोमी अली ने एक इंटरव्यू में बताया था कि बचपन में उनका शोषण हुआ था। उन्होंने बताया कि पांच साल की उम्र में उनका रेप हुआ था जो कि उनके नौकर ने किया था। नंबर दस पर नाम है अनुष्का शंकर का। भारत के सितार वादक पंडित रविशंकर की बेटी अनुष्का शंकर ने इस बात का खुलासा किया था कि बचपन में उनके साथ यौन उत्पीड़न हुआ था। उन्होंने कहा था कि किसी ने मुझे जबरदस्ती छूने की कोशिश की और यह तब हुआ जब इस दर्द को समझती भी नहीं थी। उन्होंने बताया कि मेरे साथ यह गंदा काम करने वाला वो व्यक्ति था जिस पर मेरे माता पिता सबसे ज्यादा भरोसा करते थे। दोस्तों, ये रही यौन शोषण से शिकार हुई कुछ फिल्म अभिनेत्रियां।